Hello everyone, welcome back to Rana Academy. तो जैसे आप अच्छी तरह जानते हो बेटा कि लास्ट लेक्चर के अंदर हमने CLASS 10 ICSE CHEMISTRY का चैप्टर नंबर 12 पार्ट सी की थ्योरी हमने डिस्कस कर ली थी और आज के लेक्चर के अंदर हम उसी की एक्सरसाइज exercise 12C के जो क्वेश्चन आंसर है वो उसको डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, आप भी जानते हैं फॉर ईयर 2022 कुछ टॉपिक आपके इस पार्ट में नहीं थे, तो आज के लेक्चर के अंदर जो क्वेश्चन आंसर भी हम डिस्कस करेंगे तो उन क्वेश्चनों को हम डिस्कस नहीं करने वाले जो आपके सिलेबस में नहीं है। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए बेटा, सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि write a molecular formula and electron dot formula and दूसरा बोला गया है स्ट्रक्चरल फॉर्मूला फॉर इथीन। देखिए बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले अगर हम बात करें बेटा इसके, अ, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला की, तो वैसे तो general formula C N C N H two N इसका जनरल फॉर्मूला है। तो इथीन जो है उसमें जो एन होता है वो हमारा 2 होता है, जिसकी वजह से ये बन जाता है सी टू एच फोर। तो ये जो अभी आपके सामने यहाँ पे मैंने लिखा ये इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है। अच्छा, अब हमें बनाना है इलेक्ट्रॉन डॉट फॉर्मूला। तो कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल है। देखिए 2 कार्बन है और 4 हाइड्रोजन है, तो ये मेरे कार्बन हो गया, ये मेरा कार्बन हो गया। जब हम इथीन की बात करते हैं तो उसके अंदर बेटा डबल बॉन्ड होता है कार्बन कार्बन के बीच में, तो एक बॉन्ड के अंदर 2 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो ये हो गया 2 इलेक्ट्रॉन, एक बॉन्ड, ये हो गया दूसरा बॉन्ड आपका। अच्छा, उसके बाद ये देखिए ये हाइड्रोजन का हो गया, ये इस हाइड्रोजन के साथ आ गया बेटा आपके पास, यहाँ पे ये हाइड्रोजन बन गया, सिमिलरली ये वाला बेटा आपका हाइड्रोजन के साथ हो गया। तो अगर आप किसी भी कार्बन को देखेंगे तो उसके चारों इलेक्ट्रॉन जो है वो मैंने हाइड्रोजन या दूसरे कार्बन के साथ उसको बेटा ऑलरेडी शेयर कर दिया है। तो ये जो आप देख रहे हो ये मेरा इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है। अच्छा, अब बात आती है बेटा सी पार्ट की, और सी पार्ट में वो कहता है कि आप मुझे इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बना के बताइए। तो बस कुछ भी नहीं करना, प्रॉपरली जो बॉन्ड है वो दिखाने हैं आपने, जैसे कि ये हो गया इसका H, ये आपका H हो गया, ये आपका H है और ये आपका H हो गया। तो इस तरीके से आपने अपना जो पहला क्वेश्चन था वो कंप्लीट करना था, ठीक है। अब हम बात करते हैं बेटा अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहता है बेटा, कहता है the molecule of alkene family are represented by a general formula C N H two N and now we have to answer the following. कहता है कि what do N and two N signify. देखिए जब भी हम जनरल फॉर्मूला लिखते हैं उसके अंदर जो एन है वो सिग्निफाई करता है the number of carbon atoms. तो मैं आपके लिए यहाँ पे लिख देता हूँ कि जो एन है वो क्या करता है बेटा, that is signifies the number of number of carbon atoms, ठीक है, एटम्स। और जो टू एन होता है बेटा आपका वो सिग्निफाइज करता है the number of hydrogen atom, hydrogen atom. तो ये आपके बेटा पहले पार्ट का यहाँ पे आंसर हो जाता है। फिर कहता है what is the name of alkene with N equal to 4। So वैसे तो हमें अच्छी तरह पता ही है बेटा, इसको हम कहते हैं ब्यूटीन, ठीक है। तो ये हो गया बेटा आपके सेकंड पार्ट का आंसर। सी पार्ट की बात करेंगे तो what is the molecular formula of alkene with N equal to 4, क्योंकि ब्यूटीन है और general formula C N H two N है तो एन को 4 डाल दीजिए बस, तो सी फोर एच एट आपका बेटा यहाँ पर आ जाता है मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मेरे इस पार्ट का। I hope आपको ये पार्ट अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब इसमें कुल मिला के बेटा 6 पार्ट्स हैं, तो 3 हमने यहाँ डिस्कस कर लिए, 3 हम अगले वाले में डिस्कस कर लेते हैं। कहते हैं कि what is the molecular formula of the alkene if there are 10 H atoms in it. देखिए बेटा एच जो है वो टू एन से रिप्रेजेंट होता है, राइट, और टू एन यहाँ पर कहता है कि 10 है, तो एन क्या हो गया बेटा आपका ऑब्वियस 5 हो गया, क्योंकि एन आपका 5 हो गया तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो जाएगा बेटा आपका सी फाइव एच टेन। और इस तरीके से आपने अपना ये वाला पार्ट कंप्लीट करना था। इसके बाद ई पार्ट में वो कहता है कि what is the structural formula for the third member of the alkene family. जब वो थर्ड मेंबर कहता है तो मतलब इसमें 3 कार्बन्स हैं और स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है तो C double bond C then एक और सी, और हर एक कार्बन के साथ 4 बॉन्ड्स होने चाहिए, तो 1 2 और 3, यहाँ पे तो ऑलरेडी 3 है ही हैं तो एक यहाँ लगा देते हैं। इस कार्बन के साथ 2 बॉन्ड्स हैं तो एक ये और एक ये दिखाकर हम अपने इसको कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। फिर बेटा हमारे पास आता है एफ पार्ट, कहता है कि write the molecular formula of lower and higher homologous, um, of an alkene, uh, which contain 4 carbon atoms. तो देखो बेटा अगर मैं लोअर होमोलोगस की बात करूं तो वैसे तो अगर मेरे पास 4 कार्बन है तो उसका जो आंसर होता है आप भी अच्छी तरह जानते हो, that is, uh, uh, C four H eight जो है बेटा इसका आंसर बन जाता है, राइट। लेकिन हमें देखो बेटा क्या होता है, होमोलोगस वो होते हैं बेटा जिनके अंदर सी एच टू का डिफरेंस होता है, तो मेरे पास आ जाएगा सी थ्री एच सिक्स, वो हो गया बेटा इसका लोअर वाला। और, अ, अगर मैं हायर बनाता हूँ तो सी एच टू ऐड होगा, मतलब वो हो जाएगा इनिशियली था सी फोर एच एट, तो इसमें ऐड कर देंगे तो हो जाएगा नेक्स्ट वाला सी फाइव एच टेन।
तो बेसिकली क्या होता है कि जब भी हम होमोलोगस फाइंड करते हैं तो सी एच टू माइनस करते हैं लोअर के लिए और सी एच टू प्लस करते हैं हायर के लिए, ठीक है। तो ये डिफरेंस होता है बेटा, अ, बिल्कुल दो साथ मोलिकुलर फॉर्मूलाज के, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा हम अपने अपना सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट करना था। चलिए अब हम बेटा बात करेंगे अपने थर्ड क्वेश्चन की। अब थर्ड क्वेश्चन में कहता है कि डिस्टिंग्विश करो between the, the saturated hydrocarbon ethene and unsaturated hydrocarbon ethene by drawing their, uh, structural formula. देखिए बहुत ही आसान है वैसे तो, बाकी मैं आपके लिए यहाँ पर प्रॉपर, अ, बता भी देता हूँ। मान लीजिए बेटा ये मेरे पास यहाँ पे इथेन है और ये मान लीजिए मेरे पास यहाँ पर इथीन है। अगर स्ट्रक्चरल फॉर्मूला की बात करते हैं तो सी सी फिर एच, ठीक है, एक एच ये, एक एच ये, यहाँ एक एच हो गया, एक एच यहाँ हो गया, एक एच यहाँ हो गया, ठीक है। थोड़ा सा सिमेट्रिकल दिखाने के लिए मैं यहाँ पर इसको प्रॉपर फिर से बना देता हूँ। तो ये मेरा हो गया बेटा इथेन, और इथीन के अंदर होता है बेटा डबल बॉन्ड, तो ये मेरा इथीन हो गया, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा और क्या डिफरेंसेस है बेटा आपके, ठीक है। इसमें पहली बात तो यह है कि कार्बन कार्बन का सिंगल बॉन्ड होता है और इसमें कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है, ठीक है। तो आपने लिखना है ये सैचुरेटेड होता है, एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, ये एक ऑफ कोर्स अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, ठीक है। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। और हमने ये पहले ही अच्छी तरह से स्टडी कर लिया था बेटा कि अगर एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स की हम बात करते हैं तो उसमें हमेशा सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन टेक प्लेस करता है। कौन सा? सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। और जब हम बात करते हैं एक अनसैचुरेटेड की तो उसमें एडिशन रिएक्शन होता है। क्या होता है बेटा उसमें? एडिशन रिएक्शन होता है। और इसके बारे में हमने बहुत अच्छे से स्टडी किया हुआ है, क्या, क्या कौन सी चीज क्या होती है। अच्छा, उसके बाद वो कहता है कि draw the structure of isomers of of butene and write their IUPAC name. तो देखिए कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो इसमें तीन आइसोमर्स ब्यूटीन के बनते हैं। पहला है आपका that is C H three C H double bond C H two, ठीक है। और, और सब ये ब्यूटीन है, आ, तो मैंने तो गलती से तीन वाले कार्बन बना दिए, चार वाला बनेगा बेटा इसके अंदर। तो बनेगा बेटा C H three C H two then C, H double bond C H two, ठीक है। तो ये देखो बेटा ये बन गया वन या ब्यूट वन ईन, बेसिकली है गया ब्यूट वन ईन, ठीक है। पहले तो ये बन गया मेरे पास, बाकी इसकी डिटेलिंग ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। दूसरे में क्या करेंगे, डबल बॉन्ड को खिसका दो, मतलब C H three C H double bond C H then C H two three, ये बन गया बेटा ब्यूट टू ईन, ठीक है। और आखिरी में क्या करेंगे, आखिरी में करेंगे C H three C C H three then double bond C H two, ठीक है जी। तो इसका नाम है आ, देखो one two to, तो that is two methyl, two methyl, that is one two three है ना बेटा आपका, then pro one इन या प्रोपीन भी आप इसको लिख सकते हो, प्रोप वन इन या प्रोपीन, ठीक है। तो कुल मिला के बेटा इसके तीन स्ट्रक्चरल, मतलब तीन स्ट्रक्चर्स हैं आइसोमर्स के, वो तीनों के तीनों आपको बता दिए, साथ में इनके आईयूपीएसी नेम भी मैंने यहाँ पे लिख दिया है। I hope आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। चलिए अब आपको लेके चलता हूँ बेटा अपने फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। अब हम बात करने वाले हैं बेटा क्वेश्चन नंबर फोर की। कहते हैं give a balanced equation for the lab preparation of ethylene and how is the gas collected. अब देखिए ये पार्ट हमारे सिलेबस में नहीं है तो मैं इस क्वेश्चन का आंसर नहीं दूंगा। ऑफ कोर्स नेक्स्ट ईयर अगर ये इंक्लूड होगा तो मैं इसका आंसर जरूर दे दूंगा। uh, उसी तरह अगर मैं फिफ्थ क्वेश्चन की बात करता हूँ, how is the ethene prepared by, ये दोनों भी बेटा आपके सिलेबस में भी नहीं है तो मैं इसको भी नहीं करवा रहा। बात करते हैं बेटा सिक्स्थ की। सिक्स्थ का ए पार्ट कहता है कि जो uh, हमारे पास इथीन है when reacted with halogen, chlorine हो ब्रोमीन हो, form the saturated product, name them and write the balance equation, ये है हमारे पास। फिर कहता है give the condition and the main product form by the hydrogenation of ethene. देखिए बहुत ही सिंपल है, आ, ऐसे करते पहले ए पार्ट की बात करते हैं फिर बी पार्ट की बात करेंगे, ठीक है। चलिए जब हम ए पार्ट की बात करते हैं तो करना क्या है, देखिए पहले तो बात तो ये C H two double bond C H two ये आपके पास हो गया। इसमें चाहे आप क्लोरीन ऐड कर दो चाहे आप ब्रोमीन ऐड कर दो, इन दोनों का आंसर बेटा एक जैसा ही आएगा। मतलब होता क्या है, मैंने आपको पहले भी पूरे वीडियो में समझाया हुआ है। जैसे मान लो क्लोरीन करता हूँ तो क्लोरीन और क्लोरीन के बीच का जो बॉन्ड है वो ब्रेक होता है, यहाँ से ये डबल बॉन्ड का जो एक बॉन्ड है वो टूट जाएगा, तो एक क्लोरीन एक बॉन्ड से जुड़ जाएगा, दूसरा दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ शेयर हो जाएगा। बेसिकली होगा क्या वो आपको दिखा देता हूँ। एज ए रिजल्ट बनेगा ये that is C H, ठीक है, टू सी एच टू, और यहाँ पे बेटा एक सी एल यहाँ लग जाएगा, एक सी एल यहाँ लग जाएगा, ठीक है। तो अब आप बोलेंगे सर इसका नाम क्या है, बहुत सिंपल नाम है, ये है one two di chloro ethane. उसी तरह अगर मान लीजिए मैं ब्रोमीन कर देता हूँ, जैसे C H two double bond C H two plus B R two कर देता हूँ, वही सेम बात रहेगी कि C H two, C H two और यहाँ पे बेटा बी आर आ गया, यहाँ पे भी बी आर आ गया, ब्रोमीन आ गया बेसिकली, और इसका नाम भी बेटा वही सिंपल सा ही वन टू डाई ब्रोमो डैश लगा के di, that is bromo ethane. तो बेटा इस तरीके से आपने इसका नाम देना है। सो, बहुत इजी है, सिर्फ आपने ये समझना कि ये बॉन्ड टूट जाएगा, एक एक इलेक्ट्रॉन जो बचेगा वो अपना इन क्लोरीन के एक एक इलेक्ट्रॉन से शेयर कर लेगा। तो ये तरीका होता है इसको करने का। हाँ जी, अब रह गया बेटा बी पार्ट की बात करते हैं। कहते हैं give the conditions and the main product form by the hydrogenation of ethene. देखिए सिंपल सी बात यह है, जब भी हम इथीन एंड हाइड्रोजन को पास करते हैं over a finely divided catalyst, जैसे कि प्लेटिनम हो गया, प्लेटिनम हो गया आपका, ठीक है, और प्लेडियम हो गया, पैलेडियम हो गया हमारे पास, अगर हम इनके ऊपर पास करते हैं तो उस कंडीशन के अंदर इसकी हाइड्रोजनेशन मतलब एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हो जाती है, और जो एल्कीन है बेसिकली इथीन है वो एल्केन मतलब इथेन बन जाता है आपका। अच्छा, एक तो ये कंडीशन है, दूसरा ये है कि आप निकल का इस्तेमाल कर लीजिए, लेकिन अगर आप निकल का इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको फिर हीट प्रोवाइड करनी पड़ेगी 200 डिग्री सेल्सियस, तब जाके भी एग्जैक्ट सेम रिजल्ट्स आपको मिलते हैं। बाकी बात रह जाती है कि सर इक्वेशन के तौर पे बताओ, तो देखिए तो सी टू एच फोर तो ये हमारा इथीन है, प्लस बेटा इसमें हाइड्रोजन मिला दीजिए, तो 200, 200 डिग्री सेल्सियस बेटा टेम्परेचर और निकल की प्रेजेंस में ये एक हाइड्रोजन, अ, कार्बन के एक साथ जुड़ जाएगा और एक कार्बन के मतलब दूसरे कार्बन के साथ जुड़ जाएगा, मतलब ये बन जाएगा C H three that is, C H three, मतलब बेसिकली क्या बन गया, अ, सी टू एच सिक्स। और ये क्या होता है बेटा आपका, आपको पता ही है ये आपका इथेन है। तो इस तरीके से आपने अपने सिक्स्थ पार्ट का आंसर देना था। क्लियर है? देखिए बहुत ही ज्यादा सिंपल है और स्टेप बाय स्टेप करेंगे, देखो आपको वैसे अच्छी तरह ये समझ में आ जाएगा। ठीक है जी, अब हम बात करते हैं बेटा अपने सेवंथ क्वेश्चन की। कहता है convert the ethanol into ethene using, फिर से वही बात, ये हमारे, अ, सिलेबस का पार्ट नहीं है तो मैं ये नहीं करवा रहा हूँ। हाँ जी, ये जरूर करेंगे। कहता है write the following properties of ethene. ठीक है, इथीन की फॉलोइंग प्रॉपर्टीज आप बताइए। पहले तो वो कहता है कि यार इसके फिजिकल स्टेट के बारे में आप बताओ। देखिए पहली बात, जो इथीन है वो एक तो हमारा होता है कलरलेस, क्या होता है, कलरलेस होता है, एंड साथ में इनफ्लेमेबल, ठीक है, मेबल गैस है आपका। तो एक तो हो गया बेटा ये वाला पार्ट आपका।
बी पार्ट में आता है बेटा ऑर्डर, स्मेल कैसे है, तो इसकी ना एक हल्की सी मतलब मीठी सी खुशबू होती है, तो फेंट स्वीटिश, ठीक है, इसका ऑर्डर होता है। डेंसिटी की बात करें एज कंपेयर टू एयर तो ये लाइटर होता है बेटा, इसकी डेंसिटी कम होती है, it is lighter than air, as simple as that. D की बात करें सोल्यूबिलिटी की, देखिए सिंपल से बताऊं, प-, अ, अगर मैं वाटर की बात करता हूं तो मतलब स्पेरिंगली सॉल्यूबल, मतलब थोड़ा बहुत ही सॉल्यूबल होता है अगर मैं पानी की बात करता हूं। लेकिन अगर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स की बात करता हूं, अब ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स के अंदर कौन-कौन आ जाते हैं बेटा आपके, अ, जैसे कि अल्कोहल, ठीक है, अ, ईथर या फिर क्लोरोफॉर्म, that is chloroform, तो इनके अंदर ये कंप्लीटली सॉल्यूबल होता है, या फिर कह सकते हैं हाईली सॉल्यूबल होता है, हाईली सॉल्यूबल होता है, ठीक है जी। तो बेटा इस तरीके से आपने इस क्वेश्चन का भी आंसर दे रहा था। इजी है ना बहुत ज्यादा, मैंने कहा ही था आपको कि स्टेप बाय स्टेप करेंगे तो आपको वैसे सब समझ में आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि how would you convert the ethyl bromide into ethene. देखो इथाइल ब्रोमाइड इनटू इथीन जो है ये आपके सिलेबस में नहीं है तो ये मैं नहीं करा रहा। हाँ, लेकिन इथीन को वन टू डाइब्रोमो इथेन कैसे बनाते हैं वो मैंने जस्ट अभी आपको उसके बारे में बताया है। और इथीन को इथेन बनाना हो तो हाइड्रोजनेशन से किया जा सकता है, वो भी मैंने बताया है। तो ए पार्ट को अभी नहीं करवा रहा, but of course B part आपको करवा रहा हूं मैं। सो बी पार्ट में कहता है कि बेटा ethene into one two di, di bromo ethane, कुछ नहीं करना बेटा, C S two double bond C S two plus B R two, इससे बेटा आपका बन जाएगा that is, uh, C S two, C S two with B R and यहाँ पे भी बेटा बी आर, और इसी को बोलते हैं वन टू डाई ब्रोमो इथेन, है ना। सिंपल बिल्कुल ही, अरे बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, कुछ भी नहीं था। अ, सिंपल से स्टेप अगर आप देखेंगे तो आसानी से आप इसको सोल्व कर पाएंगे, ठीक है। आगे देखते हैं। और उसके बाद बेटा नेक्स्ट आता है सी पार्ट, कहता है कि यार इथीन को इथेन बनाइए। हाइड्रोजनेशन का एग्जांपल मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ बेटा आपको, ठीक है, तो उसी का मैं यहाँ पे इस्तेमाल भी करूँगा। कहता है कि सी टू एच फोर है मेरे पास, उसमें हाइड्रोजन को बेटा ऐड कर दो। एक काम करते हैं, इसमें निकल यूज़ कर लेते हैं और 200 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर दे देते हैं। ऐसे कंडीशन में ये थ्री, ये बनेगा सी टू एच सिक्स, मतलब ये बन गया आपका इथेन, इथेन। तो बस इस तरीके से बेटा आपने ये वाले क्वेश्चन का आंसर देना था। सिंपल है ना, मैंने कहा ही था यार बहुत ज़्यादा सिंपल है, स्टेप बाय स्टेप करेंगे तो आपसे आराम से हो ही जाएगा।
नेक्स्ट है टेंथ, but give the balance equation when the ethene is burned in excess of oxygen. आपके सिलेबस में नहीं है, बट बी पार्ट आपके सिलेबस के अंदर है जो ऑलरेडी अभी आप कर चुके हो। मैं फिर से करके दिखा देता हूँ बेटा, देखो अगर मैं बी पार्ट की बात करता हूँ या डी पार्ट की बात करता हूँ, ये अभी के अभी जस्ट यही करके हटाऊँ मैं, तो जल्दी जल्दी कर देता हूँ बेटा मैं, ठीक है। तो, अ, C S two double bond C S two under the presence of chlorine, अ, यहाँ पर बेटा क्या हो जाएगा, C S two single bond C S two, एक सी एल यहाँ आ जाएगा, एक सी एल यहाँ आ गया, ये हो गया one two di chloro chloro ethane, ठीक है। सो ये आपका पहला पार्ट हो गया। और डी पार्ट हम करेंगे, अ, इथीन है तो C S two double bond C S two hydrogen, nickel two hundred degree Celsius, तो सी एच, अ, थ्री, ठीक है, सी एच थ्री एंड ये आ जाएगा बेटा C S three single bond C S three, मतलब आपके पास इथेन यहाँ पे क्रिएट हो जाता है। तो यार ये कर चुके हैं, मतलब कितनी बार हम कर चुके हैं, आपको I think अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कैसे आपने करना है, है ना। सिंपल है ना, अरे बहुत सिंपल है, कोई इतना मुश्किल नहीं है इसके अंदर। चलिए अब आपको बेटा मैं लेके चलता हूँ आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पे बेटा क्या है कि मुझे कहता है, uh, give the formula and, uh, name of A B C and D in the following, uh, equations. अब प्रॉब्लम है कि यहाँ पे H B R minus minus किया हुआ है, तो, uh, इसलिए ए और बी पार्ट तो मैं नहीं कराऊंगा, बट सी पार्ट है मैं जरूर आपको करवा दूंगा। सी पार्ट वही है जो मैंने जस्ट अभी आपको बताया कि हमारे पास सी टू एच फोर है, अगर उसमें हाइड्रोजन मिलता है, हाइड्रोजनेशन होती है तो, और किसके प्रेजेंस में, निकल एट 200 डिग्री सेल्सियस, तो वो सी टू एच सिक्स बनाता है। तो बेसिकली जो आपका बी है वो क्या है, आपका हाइड्रोजन है। तो ये है आपके इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। तो देखिए बेटा लास्ट हमारे पास, अ, कुछ, अ, फिल इन the blanks है, हम चाहे तो आराम से इसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो पहले कहता है कि, पहले कहता है कि write the name and the formula of the product formed in each case given below. So देखो बेटा पहली बात तो अगर मैं इसकी बात करूं तो ये बनेगा C H two, C H two, C H two और ये आ गया बेटा सी एल, सी एल। अब आपको पता है यार one two di chloro chloro ethane. I think कितनी बारी आपको बता दिया, अब आपको I think वैसे ही याद हो जाना चाहिए अब तो। बाकी बी, सी और डी आपका पार्ट नहीं है तो मैं आपको नहीं करवा रहा हूँ इसमें, ठीक है। तो क्या करें बेटा, जो जो आपके सिलेबस में है मैं तो वही डिस्कस कर सकता हूँ, इसलिए वही डिस्कस कर भी रहा हूँ आपका, ठीक है जी। आगे चलते हैं। फिर आता है बेटा कि, अ, what do you observe when the ethene is passed through the alkaline K M N O four solution. तो फिर से ये सिलेबस का पार्ट नहीं है तो नहीं करवा रहा। 14 नंबर में है कि name the three compounds, uh, formed by ethene and give one use of each compound. देखिए बेटा अगर आपको याद हो मैंने आपको प्रॉपर्टीज जब बताई थी इसकी, इसके यूजेस बताए थे, तो पहला तो बेटा हम लेंगे that is polythene, ठीक है। और पॉलीथीन का यूज होता है कहाँ पे, uh, एज अ कैरी बैग, इसको हम एज ए कैरी बैग इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो बेटा आपका सबसे पहला हो गया, ठीक है। फिर हमारे पास आता है बेटा नेक्स्ट है, इससे इथेनॉल, ठीक है, इथेनॉल ये इसका एक कंपाउंड है। एक्चुअली ये एज ए स्टार्टिंग मटेरियल की तरह काम करता है फॉर कॉस्मेटिक या टॉयलेटरीज, ठीक है। तो कॉस्मेटिक्स के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है। सी पार्ट की बात करते हैं तो हम इपॉक्सी इथेन की बात कर सकते हैं। इपॉक्सी इथेन ये भी एक कंपाउंड है बेटा, इसी से ही बनता है। इसको ना यूज किया जाता है for the manufacture of detergents, ठीक है, मैन्युफैक्चर ऑफ डिटर्जेंट्स, ठीक है। तो बेटा जी हम इसको इस तरह से यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। सो, ये था हमारा फाइनल क्वेश्चन। आई होप आपको ये जो क्वेश्चन है उनके आंसर समझ में आगे होंगे, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने फाइनली अपने जितने भी क्वेश्चन आंसर हमारे इस बार के सिलेबस, मतलब फॉर ईयर 2022 के सिलेबस में जितने भी क्वेश्चन आ सकते हैं उन सभी को हमने डिस्कस कर लिया है। आई होप आपको ये क्वेश्चन और उनके आंसर समझ में आगे होंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.